Assalam o Alaikum, मैं हूं sajjad ali Techpedia से। Dosto, रिसेंटली storm fiber ने अपने कनेक्शन की जो स्पीड है वो चेंज कर दी है। 10 MB वाला जो कनेक्शन है उसको 15 MB कर दिया है, 20 MB वाले कनेक्शन को 25 MB कर दिया है, 30 MB वाले कनेक्शन को 35 MB कर दिया है। इसी तरीके से 50 MB वाले को 55 MB और 100 MB पर सेकंड वाले इंटरनेट के कनेक्शन को 110 MB पर सेकंड वाला कनेक्शन कर दिया है। तो इसी सिलसिले में मैं आज आप लोगों के सामने 35 Mbps के कनेक्शन का speed test करने वाला हूं। इसकी आज हम prices देखेंगे, इसके फीचर्स को देखेंगे और हम आज इसके पूरे कनेक्शन को डिटेल से review भी करेंगे। सबसे पहले इसके मॉडेम को discuss कर लेते हैं। बिल्कुल सेम वही हुआवी कंपनी का ही है। एक टेलीफोन सेट, एक टीवी अटैच कर सकते हैं। इसके अलावा 4 लैन पोर्ट्स हैं। अब आपकी मर्ज़ी है कि आप इसके साथ 4 लैपटॉप या कंप्यूटर अटैच करते हैं या इसके अलावा एक्सटेंड करने के लिए नेटवर्क स्विच भी आप इसके साथ अटैच कर सकते हैं। ज़्यादा टाइम मैं आप लोगों का वेस्ट नहीं करता, चलते हैं speed test की तरफ। 35 MB के कनेक्शन का speed test मैं इस टाइम करने लगा हूँ। speed test app भी मैंने ओपन कर ली है। अब मैं स्टार्ट करने लगा हूँ इसको। 5 Mbps की इसकी पिंग आई है, 34 Mbps, 33 Mbps तक इसकी स्पीड आ रही है डाउनलोड की। अब इसकी अपलोड स्पीड भी चेक हो रही है। अपलोड स्पीड का तो जो इसका टॉर्क है वो 40 Mbps से भी ऊपर गया है। अब ये 36 Mbps तक आ गया है। 35 Mbps तक इसकी अपलोड स्पीड आ रही है। 35.8 Mbps तक इसकी अपलोड आई है, 33.8 तक इसकी डाउनलोड स्पीड आई है। दोबारा चेक करते हैं इसको। इसकी पिंग 3 मिली सेकेंड तक आई है। अब ये 36 Mbps तक इसका कनेक्शन गया है, speed test गया है डाउनलोड का। अब वही सेम वही 33 Mbps, 34 Mbps तक गया है। और ये डाउनलोड स्पीड तो इसने 50 Mbps भी क्रॉस कर दी है इसके टॉर्क में। अब ये वही 34 Mbps तक आ गया है, 33 Mbps तक। जी, इसकी डाउनलोड स्पीड की जो एवरेज स्पीड आई है वो 34 Mbps तक आई है और अपलोड स्पीड 34.2 Mbps तक आई है। मतलब ये है कि वही सेम 35 Mbps तक इसकी स्पीड आ रही है, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। मैंने पर्सनली इस कनेक्शन को review भी किया है, बहुत ही ज़्यादा स्मूथ किस्म की स्क्रॉलिंग होती है।
इमेज जो मैं ओपन करता हूँ या वीडियो की जो स्ट्रीमिंग है वो भी बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है। अब इसकी प्राइसेस को भी discuss कर लेते हैं। Basically storm fiber triple play services देता है जिसके अंदर आप टेलीफोन, टीवी और इंटरनेट इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके एडवांस चार्जेस आठ हज़ार रुपये हैं 35 Mbps के और मंथली चार्जेस तकरीबन छः हज़ार रुपये हैं। और ये जो चार्जेस मैंने अब आप लोगों को बताए हैं ये आफ्टर टैक्स है। इसके अलावा एक और पैकेज भी storm fiber हमें देता है जिसके एडवांस चार्जेस तो पंद्रह हज़ार रुपये हैं, लेकिन आपको इसके बाद तीन महीने तक कोई भी पेमेंट नहीं करनी होगी। चौथे महीने से आपको सेम वही छः हज़ार रुपये आफ्टर टैक्स मंथली पेमेंट करनी होगी। उम्मीद है ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना ना भूलिएगा। फिलहाल के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज़।